अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ Instant Modak की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इंस्टेंट इसलिए है क्योंकि हम इसमें मिल्क वगैरह का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसके लिए मैंने milk powder का इस्तेमाल किया है, जो कि इजीली अवेलेबल भी होता है घर पे और इससे जल्दी से मिठाई बन जाती है। तो चलिए हम इस रेसिपी को देख लेते हैं। रेसिपी बहुत ही इजी है। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून जो है घी ऐड कर लिया है इसमें। जब घी हमारा थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें जो दूध है वो ऐड करेंगे। ये मैंने सिर्फ हाफ कप लिया है और साथ में हम जो हमारा milk powder है उसे इसमें ऐड करेंगे। धीरे धीरे ऐड करते जाना है और मिक्स करते जाना है। अगर आप एक साथ इसमें ऐड कर दोगे तो इसमें लम्स आ जाएंगे, तो हमें इसे बिल्कुल भी लम्स फ्री बनाना है। तो इस तरह से आप चलाते जाइए, अच्छे से मिक्स करते जाओगे, milk powder ऐड करते जाओगे तो ये इजीली लम्स फ्री हो जाता है। तो आप इस तरह से इसे मिक्स करते जाना। ये देखिए थोड़ा टाइम लगेगा, सात से आठ मिनट लगते हैं, और लेकिन ये बाद में इस तरह से एकदम स्मूथ हो जाता है। तो आप इसी तरह से करिएगा। तो ये देखिए ये थोड़े टाइम के बाद इस तरह से ड्राई होने लगेगा और पैन भी छोड़ने लगेगा। तो ये एक तरह का मावा जो होता है वो रेडी हो गया है, आप देख सकते हो। हमें इसे बहुत ज़्यादा भी कुक नहीं करना है, ओवर कुक नहीं करना है। जब तक इस तरह से मावा बन जाए तो इसमें से हम थोड़ा सा जो इसका ए वन फोर्थ पार्ट है वो निकाल देंगे। और इसमें मैंने एसेंस के लिए जो है केसर ऐड किया है। आपके पास कोई और एसेंस हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो, इससे कलर भी अच्छा आ जाता है। तो बस यहाँ पे मैंने इसे निकाल दिया है। ये जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। ये जो है शुगर पाउडर है, इसे जस्ट मैंने मिक्सी में चला लिया है। इसे हम ऐड करेंगे और इस तरह से मिक्स कर देंगे। और ये रिमेनिंग वाला जो हमने पहले निकाल के रखा था मावा, उसमें थोड़ी सी मैंने इसमें शक्कर ऐड की है टू टीस्पून के करीब। ये वरना फीका रह जाएगा, तो इसमें अभी हम शुगर ऐड कर देंगे और इस तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके छोटे छोटे से बॉल्स बना देंगे इस तरह से। साथ ही में इसके भी हम जो पहले हमने मावा बना के रखा था उसके भी बॉल्स बना देंगे ताकि हमें मोदक का शेप देने में आसानी हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे इस तरह से रेडी कर लिया है। तो या तो यहाँ पे मैंने एक मोल्ड ले लिया है मोदक का। इसमें थोड़ा सा हम घी या ऑयल लगा देंगे और इसके अंदर इस तरह से हम हमारे जो स्टफिंग है वो उसको रख देंगे। तो यहाँ पर हमें इसे अंदर मावा ऐड करना है दूसरे कलर का, तो इस तरह से हम इसे शेप दे देंगे।
जैसे भी आप रख सकते हो और ये इजीली इस तरह से रेडी हो जाता है। तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं मोदक और बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। milk powder से बहुत जल्दी ये रेसिपी बन जाती है और उतनी ही डिलीशियस बनती है। इस तरह से भी आप कर सकते हो। मैंने एक और वीडियो में बताया आपको अलग तरीके से, तो आप इस तरह से भी करोगे तो आपके मोदक बन जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे जो कलर, जो मोदक को है बस अच्छा सा एक कलर देने के लिए इसमें मैंने दो कलर का इस्तेमाल किया है। आप सिंगल कलर से भी कर सकते हो। ये देखने में भी और खाने में भी बहुत डिलीशियस है और बहुत ही जल्दी बन जाती है ये रेसिपी। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये Instant Modak की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।